थर्ड ईयर हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र कबीर के पदों पर हम चर्चा कर रहे थे। उसी क्रम में अगला पद है, बहुत दिनन मैं प्रीतम पाए, भाग बड़े गरी बैठे आए। मंगलाचार माही मन राखों, राम रसायन रसना चाखों। मंदिर माही भयो उजियारा, ले सूती अपना पीव पियारा। मैं रनि राती जे निधि पाई, हम ही कहाँ यह तुम ही बड़ाई। कहे कबीर मैं कछु न कीन्हा, सखी सोहाग राम मोहि दीन्हा। कबीर इस पद में प्रियतम जीवात्मा और परमात्मा के दाम्पत्य प्रेम और मिलन के चित्र को प्रस्तुत कर रहे हैं। यह पद थर्ड ईयर की पाठ्यपुस्तक भक्ति काव्य सरिता में संकलित है, जो कबीरदास कबीरदास द्वारा कहा गया है। जन्म जन्मांतरों की साधना के द्वारा जब किसी जीवात्मा का मिलन परमात्मा से हो जाता है तो उस मिलन का और उस मिलन के पूर्व में दाम्पत्य का जो प्रेम है, उस प्रेम का वर्णन इस पद के अंतर्गत किया गया है। क्योंकि जीवात्मा और परमात्मा के, आत्मा और परमात्मा के बीच में प्रेम और मिलन के चित्र इस काव्य में प्रस्तुत हैं, अतः यहाँ पर एक तरह से रहस्यवाद की सृष्टि है। रहस्यवादी पद है कबीर का यह। कबीर कहते हैं, मैंने बहुत दिनों के बाद प्रियतम परमात्मा को प्राप्त किया। बहुत दिनन में प्रियतम पाए, भाग बड़े घर ही बैठे आए। और मेरे अहोभाग्य कि घर बैठे मुझे मेरा परमात्मा मिल गया। कहने का तात्पर्य, परमात्मा का वास घट में होता है। ये कबीर ने अपने पूर्व में साखियों में कहा। संतों ने भी यही चीज़ कही है कि ईश्वर बाहर नहीं है, मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास। इसी की पुष्टि ये लाइनें करती हैं।
बहुत दिनों के बाद घर बैठे मेरे प्रियतम अर्थात परमात्मा आ गए, उनसे मिलन हो गया। परमात्मा हृदय में निवास करता है, अंतःकरण शुद्ध होने पर उसकी अनुभूति जीव को होती है। इसके लिए न तीर्थ जाने की आवश्यकता है, न पूजा पाठ, व्रत उपवास या किसी मंत्र की आवश्यकता है। यह कबीर पूर्व में कह चुके हैं। इसी क्रम में इस पद में वे आगे कह रहे हैं, मंगलाचार माही मन राखों, राम रसायन रसना चाखो। मैंने परमात्मा के मंगलकारी मिलन के गीतों में अपने मन को लयबद्ध कर दिया है, मग्न कर दिया है और अब मैं अपनी जिह्वा से परमात्मा के नाम रूपी रसायन का पान कर रही हूँ। जीवात्मा रूपी प्रेयसी कह रही है कि जब मेरे प्रियतम मेरे घर पधारे तो मैं अब मेरे मन में मंगल के गीत सुमिरन कर रही हूँ और यदि बोलना पड़ता है तो मेरी जिह्वा राम रूपी रसायन को कहती हैं और चखती है। राम रसायन, यहाँ पर राम दशरथ पुत्र नहीं बल्कि औपनिषदी ब्रह्म का वाचक यह राम है। पद में आगे देखिए आप, मंदिर माही भयो उजियारा, ले सूती अपना पीव पियारा। परमात्मा का जब मिलन हुआ, साक्षात्कार हुआ, तो उस साक्षात्कार से मेरे मन रूपी मंदिर में उजाला हो गया। अर्थात अज्ञान का जो अंधेरा था, वह अज्ञान का अंधेरा ज्ञान के उजियारे के आते ही लुप्त हो गया और उस ज्ञान रूपी उजियारे में मैं अपने प्रिय के साथ रमण करने लगी। ले सूती अपना पीव पियारा, अपने प्रिय के साथ मग्न हो गई, रमण करने लगी, सो गई। मैं रन्नी राती जे निधि पाई। मैं तो जन्म जन्मांतरों के की प्रतीक्षा के बाद भी निराश थी, लेकिन मेरा अहोभाग्य कि मुझे परम तत्व परमात्मा ईश्वर रूपी निधि प्राप्त हो गई, नौ निधि पाई। हम ही कहाँ यह तुम ही बड़ाई। लेकिन इतना होने के बाद भी यहाँ पर जीवात्मा सारा श्रेय परमात्मा को दे रही है।
जीवा, जीव कहता है, जीवात्मा रूपी प्रेयसी कह रही है कि यह कोई मेरा बड़प्पन नहीं, यह तो आपकी कृपा है हे परमात्मा कि आप मुझे साक्षात हुए। इस पंक्ति के द्वारा कबीर ने यह संकेत देना चाहा है कि जब साधना के द्वारा, तप के द्वारा, अंतःकरण की शुद्धि के द्वारा जब जीव का परम तत्व से मिलन होता है तो उस मिलन के उपरांत भी उसके अंदर अहंकार ना आ जाए कि ये मेरे तप द्वारा हुआ, मेरी साधना के द्वारा हुआ, या देखिए मेरी सामर्थ्य है कि मैंने परमात्मा को पा लिया, मैंने पा लिया। ये जो मैं है, ये मैं कहीं पुष्ट ना हो जाए, उसकी भी जगह यहाँ पर कबीर ने नहीं छोड़ी है। इतनी बड़ी उपलब्धि के पास बाद भी जीवात्मा ये कह रही है कि मैंने जो तुमको पाया है उसमें मेरी नहीं, ये तुम्हारा बड़प्पन है कि तुमने मेरा चुनाव किया, तुमने मुझे चुना, तुम मेरे घर पधारे। कहे कबीर मैं कछु न कीन्हा। कबीर कहते हैं कि मैंने तो, जीवात्मा कहती है कि मैं तो कुछ नहीं किया, हे परम तत्व, हे परमात्मा, हे ब्रह्म, मैंने कुछ नहीं किया। सखी सुहाग राम मोहि दिया। यदि मैं आज सौभाग्यवती हूँ, यदि आज मुझे मेरा प्रियतम मिल चुका है, तो यह मेरा सौभाग्य राम ने मुझे प्रदान किया है। मुझे सौभाग्यवती बनने का अवसर मुझ जीवात्मा को उस परब्रह्म ने दिया, उस परमात्मा ने दिया। प्रस्तुत पद के अंदर रूपक अलंकार है। विशेष रूपक में भी और हम आगे बढ़े तो रूप, रूपक अतिशक्ति, अतिशयोक्ति, और अंतिम पंक्ति में विभावना अलंकार, पूरे पद में अनुप्रास अलंकार है। गौड़ी राग में यह पद रचा गया है। संपूर्ण पद में सदुक्कड़ी भाषा का प्रयोग हुआ है। दाम्पत्य प्रतीकों द्वारा आत्मा और परमात्मा के मिलन की अद्भुत व्यंजना की गई है। संपूर्ण पद रहस्यवाद का प्रतिनिधित्व करता है। इसी क्रम में अगला पद देखिए।
पांडे कौन कुमति तोहे लागी, तू राम न जपही अभागी। हे पंडित, पता नहीं तेरी बुद्धि कैसी हो गई है, तू शास्त्र पढ़ते ही जाता है, अहंकार को बढ़ाता ही जाता है। कैसी दुर्बुद्धि तेरी हो गई हे अभिमानी पंडित, कि तू राम अर्थात जो सच्चा नाम है ईश्वर का, उसको क्यों नहीं जपता, राम का सच्चा जप क्यों नहीं करता, क्यों शास्त्रों को रटकर उसका अहंकार बढ़ाता है, जानकारी का अहंकार बढ़ाता है। वेद पुराण पढ़त अस पांडे खर चंदन जैसे भारा। जिस प्रकार गधा चंदन का बोझ उठाता रहता है पर उसकी सुगंध से अभिभूत नहीं होता, उसी प्रकार हे पंडित, तू भी वेद और पुराण तो पढ़ता है, पर ईश्वर के वास्तविक रहस्य को, राम के वास्तविक रहस्य को नहीं समझता। राम नाम तत् समझत नाही, अंति पड़े मुख छारा। और यदि ऐसा वास्तव में नहीं कर पाया, राम के नाम को नहीं समझ पाया, तो अंत में तेरे मुंह में केवल और केवल धूल पड़ेगी, तेरा मुंह पवित्र नहीं होगा। शास्त्रों के पठन पाठन से मुख पवित्र न होगा, बल्कि अंत समय में तेरे मुख में धूल समाएगी। वेद पढ़िया काये फल पांडे, सब गति देखो रामा। वास्तव में तुमने वेद पढ़ा होता हे पंडित, हे शास्त्रों के ज्ञाता, तो उसका परिणाम यह होता कि तुझे सभी मनुष्यों के हृदय के अंदर हर घट में राम नजर आते, राम के दर्शन होते हैं। जन्म मरण थे तो तू छूटे, सुफल हूँ सब कामा। ऐसा होने पर भी तेरा जन्म और मरण का चक्र छूट जाएगा और तेरे सब कारज सफल हो जाएंगे, तेरा जन्म धारण करना सफल हो जाएगा। जीव बधत अरु धर्म कहत हो, अधर्म कहाँ है भाई। धर्म के नाम पर पशुओं की बलि देते हो, फिर अधर्म किसको कहोगे हे भाइयों। एक ओर तुम जीव हत्या करते हो और दूसरी ओर उसी को धर्म बताते हो, तो हे भाई अधर्म कहाँ रहा, अधर्म किसे कहेंगे।
आपन तो मुनिजन वे बैठई, कासनी कहो कसाई। और इस प्रकार जीव का वध करके स्वयं को मुनि समझ बैठते हो तो फिर कसाई किसको कहेंगे। नारद कहे व्यास यों भाषे, सुखदेव पूछो जाई। नारद और व्यास और समस्त ऋषि मुनि जो हैं सुखदेव, उन सबसे जाकर पूछ लो, वो सब यही बात कहते हैं। कहे कबीर कुमति तब छूटे, जे रयो ला राम ल्यों लाई। कबीर कहते हैं समस्त ऋषि मुनि सुखदेव नारद व्यास सब यही कहते हैं और स्वयं महाकवि कबीर भी यही कह रहे हैं कि हे जीव, तेरी जो कुबुद्धि है वह तभी छूटेगी जब जे रयो राम ल्यों ल्याई, जब तेरा मन भगवान राम में लग जाएगा, जब भगवान राम में सच्चा ध्यान तेरा लग जाएगा, तेरी लो भगवान राम में अर्थात औपनिषदिक ब्रह्म में, ईश्वर में, सृष्टि के उस परम तत्व में तेरे, तेरी लो लग जाएगी, तेरा मन उसमें रम जाएगा, तभी तेरी कुबुद्धि छूटेगी, तुझे मुक्ति होगी। इस पद के अंदर कबीर ने तत्कालीन समय में ज्ञानी पंडितों के आडंबरों का चित्रण किया है। प्रस्तुत पद में बताया गया है कि केवल शास्त्रों को रट डालने से व्यक्ति की बुद्धि कभी भी साफ सही नहीं हो सकती है, उसका ज्ञान कभी नहीं मिट सकता है। इसीलिए इस पद के अंदर ईश्वर की शुद्ध मन से भक्ति करने पर बल दिया है।